जहाप पर मदपरिश्टी ग्रह मंत्री डॉक्टर नरुक्तर मिफ्रा प्रस कॉंपरेंस कर रहे हैं सभी राजनेतिक दलों की लोगों से कांग्रेस भी बसपा भी पूरु में भी चर्चा कर चुके हैं वो कई बार और फिर एक बार लोकडाउन के बारे में सभी राजनेतिक दलों के अध्यक्षों से बात करके उनकी राए भी जानेंगे पहले कि वो पूरु मुख्य मंत्रियों से मानियुमा भारती जी से, मानि दिखुजे सिंग जी से, मानि कमलनाज जी से बात कर चुके सभी धर्म गुरुओं से भी चर्चा होगी मानियस सम्मारिक मंत्रि गढ़ जो अपने-अपने संभाग के प्रभारी हैं माननी तुलसी सलावड जी माननी कमल पटेल जी माननी गोविन सिंग जी राजपुश जी ये सभी अपने अपने संभागों में अपने अपने संभागों के जन्पग्गमियों से कॉन्फरेंस के माद्धम से तेलीफोन के माद्धम से फीड़ेड लेंगे. जहां मंत्री लोग बात नहीं कर पाएंगे, वहां के जला धीस, कलेक्टर, क्राईसेज मेंचिमेंट कमेटी है जो, जिसमें जन्पितनी दी भी हैं, अनिदलों के लोग भी हैं, उस क्राईसेज मेंचिमेंटρωक बात करके, पूरी राय कल तक सभी सम्मानित मंत्रीगा, सभी सम्मानित चिलाद्यट, कलेक्टर, सभी राय में तक दलों से चर्चा करके क्राइसेज मेनुइमेंट पर हर जले से रिपोर्ट आएगी उसके बाद कल समरी बनाकर केंजर को भीजी जाएगी आज से कल तक और कुछ पूछरा हो, हमारे यहां 71 विक्षी छेत्र हैं निवेश की और 12 विकास फील छेत्र है, दो हजार हेक्टर भूमी अलग से हमने चिन्नित की हुई है, अभी आरक्षित और जिस छेत्रों में, रतलाम के पास के जाबरा में, बावई के पास मुहासा में, महोना, हिंदोर के पास में, सीतापुर में, इसी तरह से हमारे फार्मा पार्क, चमडा कुटिर उद्द्योग ये सब के लिए आज बात हुई है, और इसमें इन उद्द्योग जो अभी हमारे लगे हुए हैं, जो चालू इस्तिती में हैं, कोरोना के कारण से, कुछ विलम्मित या व्यवधान यहां आया है, इन सवो में अतिशीग्र लोग काम करने लगें, अतिशीग्र चालू हो जाए, इस विशे के अलावा उस विश यह एक बात हम सब के ध्यान में रहना चाहिए, कोई भी दुखत मौत करोना कोरोना से न हो, इसके लिए लगातार प्रयाज जारी है, आपने देखा हुआ कल तक अपने उज्यन में, चार दुन में कोई भी दुखत मौत नहीं हुई थी, मौत कोई भी दुखती होती है, में का रहे हैं, तो सुबाबी की रूट से इसमें घटना बढ़ना जारी रहेगा, लेकिन आप यह तो मानती होंगे कि मद्य प्रदेश में करोना जैसे रोग से ठीक होने वालों में परश्चत हमारा काफी उपर है, 40% के उपर हमारा रेश्यो है, जो अपने आप में रिका मद्य प्रदेश को क्रोस होके दतिया पे खड़ी होती है, और वहां से यूपी में प्रवेश करती है, वो दतिया से, मैं डेव महने से उससे, यूपी की लेवर बिहार की लेवर निकलती वहीं से, तो हम देव महने से देख रहे हैं, पर माई की क्रपा से हमारा दतिया भी बचाए लेकिन ये लेवर जहां भी रुकती है या लेवर हमारे मद्यप्रदेश की लोट के जिन गाओं में जाती है उन गाओं में ये दिक्कत तो सुभाविक रूप से आती ही है अब आप कल्पना करें आज महाराश से सो बसे आ रहे हैं कितनी सो बसे अभी नो ट्रेने आ सो बसे हमारी यूपी से भरके मद्यप्रदेश आ रहे हैं आज कलने के रहा मैं ये आज आज की आपको बता रहा हूं इसी तरह से गुजरास से बसे आ रहे हैं अब चारों तरफ से जब लेवर किया है हाला कि सरकार ने पूरा उनके एग्जामिन करने के लिए उनकी जाज क करने के लिए सारे वद्नोवस्त की हैं पर फिर भी पैदल से चल देते हैं वो अपने सादरों से चल देते हैं ट्रक से चल आप एक बार मेरे नवेदन हाई वे जाके तो देखो आप यह से जाओगे जतिया यहां बाइपास है भरा पड़े हुए सारे पर सबाबिक रूप से घटकर तो आई यह वो बातावर जिस तरह का बना उससे एक बात तो प्रतिदू के यह बातावर इस तरह का है कि लोग घर तो जाएंगे और घर जाएंगे तो लिख लेंगे तो बद्य प्रदेश से आज पास के आठ प्रदेश से घरा हुआ है तो इसलिए वो चलता रहे हैं अब जो पूछते जाओंगे बोलता जाओंगे तो बहती है निया उनको राज पीशे बुदर मूं करो उनसे को प्रदेश के लिए देखो आप वो मैंने भी पढ़ा समझा वो जो अधिकारी उनसे को ना आप अब कुछने वाली से कोगे आप आप की वास्ते पीपास में एक बात ध्यान रहे कि जो फोन जहां आप लगा रहे हैं वो फोन अधिकारी से अधिकारी के कनेक्शन के लिए थ पॉलिक के कनेक्शन के लिए पॉलिक के कनेक्शन का फोन अलग है लगा दिये अधिकारीों को आपने फिर उसके बाद च्छाब दिये के उठानी रहे हैं वो सवाब की रूप से वो नहीं उठता है अगर वो इंटर स्टेट जो अधिकारी जो वहां पर बैठी है महाराज जो वहां लोगों को एसेंबल करके ट्रेन बर रहे हैं आप उनके लिए ईपास बोपाल से जारी कर दो ये कहेंगे तो वहां का का काम प्रभावित होगा बाहर का मैदूर उतावला पर इतना जादा है कि पैदर चल परता है वो थोड़ा सा भी उसे आसंका भी हो जाए तो वो अपना सादन तलास ताया पर दर चल देता है ये हमारे लिए फिर दुखत कोई प्रसंद गढ़ जाता है तो बुरा लगता है तब बात आती है ईपास की तो ईपास के लिए हमारे उनके साथ साथ हमारे माननी मंतरी सलावर जी बाहर से आने वाले लोगों को भी देख र की हैं वो भी इस काम को देख रहे हैं और नगरी प्रसातन विवाग के प्रमुक सचुद दुवे की इस काम को देख रहे हैं बागी को काई को फोन लगाना इनके स्टाप या उसको लगाना चाहिए इससे ये दिक्कत दूर होगी अब पूछाए है हमारे मुख्यमंत्री मानी शिवराग सिंगी चोहां ने कल भी कहा है आज भी कहा है सभी जिला कलेक्टर जो उस हाईवे के रूप के पड़ते हैं कि पैदर जाने वाला स्रमिक वो किसी भी प्रदेश का हो और किसी भी प्रदेश पर जा रहा हूँ आप उसको अगर पैदर जा रहा है तो उसको बिठाल करके भोजन दुवर्ता नास्ता कराके और बाद के भोजन अगले इसको पेश तक छोड़ें इससे वो अपने गंता बिठी हो और जाएंगे और पूछे हमने तो आज अभी आप जो बात हुई आज से आप जेखें जरूर दिखेगा इसमें भारत सरकार की जो अपेश्चा पेश्रम कानून में सो से अधिक तीन सो वाले जो सरस्थान है उसको आज हमारे सरकार ने यहाँ से मंजूरी दे के बहे दिया है बिद्दुत सक्ती में बारत सरपार की अपेच्छा के उनसार 10 से अधिक 20 स्रमिक रखेंगे और 50 और उससे उपर भी रखने की आज मन्सूर दी गई है खेका स्रम अधिनियम में 20 से बढ़ाकर 50 करने का भी आज प्रिस्ताव मन्यूर किया गया है सिंगल विंडो परिश्यप्सन जैसा आपने देखा होगा कि जो हमने अपनी पूर्ग की शिवराज 3 के समय में जो था वो 4 में भी लागी उगा है और ये सिंगल विंडो था अपना ठीक है राट पूसाम ना शिवराज 4 में आपका रोल चैंज लेरा आपने देखा र्यान से है रोल तो ये ही चलना है ये कंपाउंडिंग वाला भी हमने इसमें डाला है समसुदार में पहले सीधा मामला कूर्ट में चला जाता था अब ऐसा नहीं कंपाउंडिंग में अब छोटे-छोटे मामले होते हैं जुर्माना से ही निवट सकता है चोटी चीज में हलो सकता है तो अब वो कंपाउंडिंग के माद्यम से उसको पहले ही निवटा लिया जाएगा नियायले में सीधा नहीं जाएगा पहले लेवर इस्पेक्टर वाले बहुत परिशान करते थे अब ऐसा नहीं है अब हमने इसके लिए एक अलग से वो किया है कि कोई इस्पेक्टर अब सीधा नहीं जा सकेगा कमिशनर को लेवर कमिशनर को अब वादिकार दी है कि वो अलग से एक इस्पेक्शन के लिए वेक्टी बेजेगा जो इसके ऊपर से होगा गलती करने पर उसको सजा मिलेगी ओनलाइन डाजिस्टेशन की बात भी इसमें मानी गई है कार खाना अधियम 1948 की धारा पांच के अतहरत प्रदक्सक्कियों को प्रियोग में लाते हुए कार खाने में कार की अवधी आठ घंटे से वड़ा कर बारा घंटे जो आप सब के संज्यान में पहले आ चुकी है आज उसका विद्वत केवनेट में प्रिजन्टेशन भी हो लिया है इसी 24 अप्वेल 2020 के नाम से जाना जाएगा दुकानों के बारे में आप सब के ध्यान में आगया है सुबह 6 बजे से राद के 12 बजे तक दुकान को लेंगी और बीच में कोई भी इन सब को रोक नहीं सकता है और कुछ पूज़ना इसे चलाओ यह दिना बिलकुल बिलकुल मिलेगा सबी को एष्टा ही मिलेगा इसलिए बढ़ाया है अज से और भी जो बता दू दिये मैंने या मंदी अगनियम में सोदा पत्रक के माद्यम से कोई भी ब्यापारी किसी भी किसान के खेट पे या घर पर जाकर उसकी फसल की खरीश सकता है अगर सोदा उसका पढ़ता है तो मतलब किसान सेहमत होता है ब्यापारी दोनों सेहमत होते है तो मंदी स्वयम भी चालू रहेगी ऐसा कोई भ्रम न प्हेलाए कि मंदी बंध हो जाएगी मंदी चालू रहेगा किसान की मर्जी है वो private मंटी पे बेचे सरकारी मंटी पे बेचे वो खेद पेचे इसमन बिसान बन-बन नहीं है किसी भी द Kendalli के हितों के साथ में किसान के हितों के साथ में कोई खिलवाड नहीं किया गया है फूरे से सुधार आजाएंगे फाइदा हो जाएगा जैसे पहले सब्जियों पे 8% वो लगता था कमीशन अब इससे वो बचा जाएगा किसान की फसल जो है न ताजी उसको दिक्कत नहीं आएगी कोई भी गत्ती चाहिए वो किसान हो या व्यापारी पुर्की निजी मंडी भी खोल सकता है वो मंडी समिती रहेगी एक ये भी भ्रमाय था कि क्रशी पज मंडी समिती के चुनाव हुए थे डारेक्टर बनते थे अध्यक्ष उपाद्यक्ष बनते थे वो समाप्त हो जाएंगे ऐसा नहीं है विद्वर्क चुनाव होंगे और डारेक्टर भी बनेंगे और उनके अधिकार यथाबत रहेंगे मन्नी प्रांगल शेर्थे के ये विश्यते मुक्त मुक्त आप लोग को तो भोजन कर लूँ ग्राइम अंट्री दॉक्त नौरुत्त मिश्या प्रास कॉंफरेंस कर रहे थे पत्रकारों से मुखातिब हुए जानकारी दे रहे थे किस तरह से जो प्रवासी मजदूर है उनको उनके गनतवी तक पहुचाया जाएगा जो कुछ भी उस कोरोना काल में जो कुछ जिस तरह से ये संकटों का सामना लोगों को करना पड़ रहा है किस तरह से राज़ी सरकार के त्वारा क्या कुछ यह सुभी धाये थे जा दी जाईगी और कौन कितनी जो जरूरी दुकाने है वो किस वगत खुलेंगे तमाम चीजों की आजकारी देखते हुए सागर में कोरोना पॉजिटिव मरीज मिलने की बचे से अब प्रिश्वासन भी अलर्ट हो गया है और सागर की नर्यावली विधान साभाई सुरती से 11 लोगों को बीधी अस्पताल भेजा गया है जहां कलाक्चर एस्पी ने कौरिंटीन और पाच के आदेश पाच लोगों को कौरिंटीन की एज़ाने के आदेश किया है पॉजिटिव मरीज के साथ है सुराब लेने गए दोस्ट भी कौरिंटीन किये गए है साथ ही जरुआ खेड़ा में भी तीन लोगों की थर्मल स्कैनिंग की गई तो चलिए एक बार से आपको सीध है ग्रहमेंट्री के प्रस कॉन्फरेंस में लेश हमते है उनने कमलना जी ले जिस तरह से भाई कवा आए बाईश आप इंटलिजेंस की रिपोर्ट देखिए बाईश तारिक के पहले जितने जमाती आए सब बाईश के पहले आए उसके बाद तो तेईस को मानिश शिवराज जी ने सपत ली रात को नो वज़े सपत ली और दस वज़े बल्लब हो ले बैठक तारम हो गई उसके पहले मुक्ष मंत्री ने एक भी कोरोना की बैठक ही नहीं ली मैं जितनी बात कर रहा हूँ रिकार्ड की बात कर रहा हूँ ये रिकार्ड की बात कर रहा हूँ और आप सब लोग बहुत जागरूप लोग है प्रदातंतर के चोथे इस्तम है ये आप रिपोर्ट नेट पर जाके या सूचना के उसमें जाके आप निकलवा सकते हूँ पतानी क्यों नहीं किया हाला कि उनने एक ली नहीं बेजा संदेशा ये गलब था मंत्री जी अभी ताज़त ख़बर ये है कि गाडरवारा में एक फ्रक पलड़ गया है कि समेच्छे महल मारे गया है ते ताज़त ख़बर जयो भी देखन मैंने काहा दिखद है कहाकी है अभी अभी यहाद रहने वाले कहा कि है जहांके भी होंगे मेरी जानकारी अभी अभी ताजा ख़बर बता रहे हुआ मैं जानकारी लेकर बोलूँगा आपके बीच में आके क्यों नहीं बोलूँगा दुखा गया पर जो भी हो बाइदू हो या कोई भी हो सब कंग्रेस विदायश वैसा तो कुछ दे नी जे अपने विदायश नी दी से ना 30% को चटवारे पत्र गवार बोतर आज रहे हैं क्रमनाज जी ओं दिख विजे जी हो माने, स्वनिया जी भी मानी, वह भी कर रहे हैं और राजिनी की कंग्रेस की ट्वीटर और फेस्बुक और पेपर तक रह गई है एक भी कहीं मैदान में कोई भी कंग्रेस का नेता नी दिख रहा है ये भी हो सकता है कि स्वास्त की चंता वो करते हो पूरा उजन्दो। हम पर जान्दो। हम प्रयास करेंगे, वेसे तो कोई बढ़ी आना चाहेगा, आना चाहेगा तो कोई रोप नियुक्ता है, ऐसी मेरी निजी माननेता है, लेकिन अगर मानना करेंगे तो वानी मुख्रम देजी भी जान्दो। निजीद रूप से चिंता वाली बात है, लेकिन कोई हताहात नहों, दुखन नहों, बसले इसकी चिंता पूरी कर रहे हैं, हमारे पास पूरे एवेंट कि ले करें, पूरे बार्ड उपलब में, हमारे पास अग्रम तयारी के दस अच्जार बैट सकती हम चिंता कर रहे हैं, त इसकी रेज हमारी हिंदुस्तान में सबसे अच्छी होने वाली है, जिसमें मरीज ठीक होके हमारे जा रहे हैं, और हम वो सक्त हैं, जिरोंने जो करोना की गती थी उसको थामने की कोशिश की और सफल रहे हैं, पहले चार दिन में डबल हो रहे थे, नो अजय सिंग जी वाले ब इतनी जिसा में चल रहे हैं, माई ये परम्पता परमातना अगर साथ देते रहे हैं, ये हमारी कोशिस हैं, लेकिन मैं फिर कह रहा हूँ, लोगों को करोना के साथ जीने का आधी होना चाहिए, तो कि अभी इसका वैक्सीन नहीं आया है, मलेरिया, निमोनिया, इसे रोक थे हैं, उनके साथ हम ने सर्भाय किया, मौत दुखत नहों कोई भी, इसकी चिंता हो, बाकी आएगा और चला जाएगा, हजारों में ठीक हो गए, हमारा है, उज्जेन में मौत का का कोई जुद्या सब चाहरा है, था, अब मैंने का ना, कल तक हमने चार चार दिन में कोई भी वो नहीं होने दी थी, लेकिन उसे आप अज्जेन में जो आप जिसकी बात करते हैं, आप वाकूरा की हिस्टी में अगर चले जाएगे, तो आपको लगाएगा ज़िए दूसरी भी थी, जानकारी देते हुए, ग्रहेबंत्ली नवत्तम इश्रा, जब उनसे एक सड़कापसे के बारे में पूछा गया, जहां पे मज़ूरों की मौत हुई, तो उन्होंने कहा, कि अभी मेरे पास जानकारी नहीं है, मैं जानकारी जुटा के एक बार फिर से पत्रकारों से मुखाब हूँगा, और आप लोगों की तमाम सवालों की जबाब दूँगा, जब कोरोना में, जस तरह से, कोरोना की वज़ए से, जस तरह से मरीजों की बहुत हो रही है, उसको कहा है कि अभी तक इसका वैक्सिन नहीं बना है, लेकिन हमने कोरोना को हराया है, और आने वाले वक्त में वैक्सिन बनेगा तो और इतमिनान से और इसको हरा दिया जाएगा, मुलेचिन में रुकर एक बेट लिए